हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए BCECE lateral entry exam का previous year का question paper. जो लीट एग्जाम होता है उसमें का जो previous year का क्वेश्चन है वो मैं आपके साथ आज डिस्कस करूंगा, क्योंकि ये जो lateral entry का एग्जाम है वो अभी फ़िलहाल में होने वाला है। Lateral entry के थ्रू जो बच्चे जो डिप्लोमा किए हुए स्टूडेंट होते हैं उनको बीटेक में एडमिशन मिलती है। तो इसमें तीन पोर्शन पूछे जाते हैं। पचास क्वेश्चंस जो होते हैं वो इंजीनियरिंग मैकेनिक्स से पूछा जाता है, पचास क्वेश्चन इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स से पूछा जाता है और पचास क्वेश्चन इंग्लिश से पूछा जाता है। तो आज मैं आपके साथ इंग्लिश के क्वेश्चंस को डिस्कस करूंगा। इससे पहले कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Ab Padhega India को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए आज आप लोगों के साथ शुरू करते हैं लेटरल इंजीनियरिंग एंट्रेंस टेस्ट का previous year का क्वेश्चन, जिसमें कि आज हम लोग 50 मार्क्स का जो इंग्लिश का क्वेश्चन है वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। देखिए एक्चुअली इसका डिस्कशन कहीं इसके मार्केट में बुक की भी अवेलेबिलिटी बहुत कम है, बुक भी कहीं बेस्ट, अ, previous year बेस पे कोई, अ, अच्छी बुक नहीं मार्केट में अवेलेबल है। तो आप लोगों को तैयारी करने में काफ़ी दिक्कत आ रही थी, तो काफ़ी बच्चों के कहने पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो आज मैं इसके, अ, इस वीडियो में डिस्कस करूंगा टोटल इंग्लिश के जितने previous year के क्वेश्चन है वो मैं आपके साथ डिस्कस कर लूंगा। अगर आपको और भी जैसे कि इंजीनियरिंग मैकेनिक्स या इंजीनियरिंग मैथ्स से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको प्रैक्टिस सेट्स भी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। उसके लिए आपको बस एक छोटा सा काम करना होगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और जाके नीचे कमेंट करके बताना होगा कि हाँ मुझे प्रैक्टिस सेट चाहिए या previous year का क्वेश्चंस अलॉन्ग विथ मैकेनिक्स और मैथ्स के explanation के साथ चाहिए। क्लियर है? चलिए तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन, अ, डिस्कस करने से पहले मैं सिलेबस के जिक्र कर रहा हूँ। यहाँ मैं तीनों का सिलेबस आप लोगों के लिए मेंशन कर रखा हूँ, आप चाहे तो वीडियो में देख सकते हैं। यहाँ सबसे पहले मैथ्स का सिलेबस दिया हुआ है, उसके बाद इंजीनियरिंग मैकेनिक्स का सिलेबस दिया हुआ है, फिर थर्ड नंबर पे है टेक्निकल इंग्लिश जो कि उसका भी पचास नंबर का वेटेज है, उसका सिलेबस दिया हुआ है। तो आप इसे देख सकते हैं। अगर टेक्निकल इंग्लिश की बात करते हैं तो इसमें ग्रामर एंड कॉम्प्रिहेंशन में सबसे पहले सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कर्ड मतलब subject verb agreement, tense, voice, synthesis, common error, vocabulary. देखिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं previous year question देखने के बाद मुझे एक चीज़ समझ में आया कि आपके लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है वो है वोकेबलरी, क्योंकि वोकेबलरी जितने भी एंटोनिम्स हैं, साइनोनिम्स हैं, ये सब कुछ टोटली आपको वोकेबलरी पे बेस्ड मिलेंगे। अगर आपका वोकेबलरी मजबूत है तो आप इंग्लिश अच्छे से कर लीजिएगा।
फिर है उसके बाद unseen passage will be said to be language skill mentioned above. फिर है बिजनेस करस्पॉन्डेंस में ड्राफ्टिंग ऑफिशियल एंड बिजनेस। देखिए यहाँ पे एक चीज़ है, सब दूसरा इंपॉर्टेंट, पहला इंपॉर्टेंट मैं आपको बताया कि आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वोकेबुलरी। सेकंड इंपॉर्टेंट है एलिमेंट्री थ्योरी ऑफ फोनेटिक्स। ये एक छोटा सा टॉपिक है एलिमेंट्री थ्योरी ऑफ फोनेटिक्स, अगर आप चाहिएगा तो एक दो वीडियो में कवर हो जाएगा। अगर आपको फोनेटिक्स की भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि मैं previous year question के देखने के बाद ये चीज़ मुझे समझ में आया कि फोनेटिक्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर एक previous year के क्वेश्चन जो है, जैसे 2013-14 से लेकर टिल now 2019 तक मैं previous year का क्वेश्चन देखा हूँ, तो उसमें मुझे एक ही चीज़ समझ में आया कि फोनेटिक्स का क्वेश्चन 5 से 7 क्वेश्चन हर एक साल पूछा गया है। रिपोर्ट राइटिंग से भी कुछ कुछ ऑब्जेक्टिव फॉर्म्स में क्वेश्चंस बना के आपसे पूछे गए हैं। फिर है टेक्निकल डिस्क्रिप्शन, टेक्निकल डिस्क्रिप्शन से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं और स्पोकन इंग्लिश से भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो ये आपका इंग्लिश का सिलेबस है, इसको ध्यान से देख लीजिएगा। इससे रिलेटेड कोई भी टॉपिक पे अगर आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चंस की तरफ। अब क्वेश्चंस की तरफ बढ़ने से पहले एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर इससे रिलेटेड आपको इसके pdf चाहिए तो आप जाके डिस्क्रिप्शन में इसके pdf का लिंक दिया हुआ होगा और साथ ही साथ इस चैनल्स के और टेलीग्राम ग्रुप्स या व्हाट्सएप ग्रुप्स के लिंक दिए गए हुए हैं, जहां आप जाकर इसके वीडियो मिल जाएंगे आपको। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। ये क्वेश्चन नंबर अगर मैं डिस्कस कर रहा हूँ तो यहाँ 101 से है, या 1 से लेके 50 तक इंजीनियरिंग मैथ्स होता है और 50 से लेके 100 तक इंजीनियरिंग मैकेनिक्स और 100 से लेके 150 तक जनरल इंग्लिश या टेक्निकल इंग्लिश आप उसे बोल सकते हैं। तो टोटल एग्जाम में आपको 150 क्वेश्चंस होंगे। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा जो इंस्ट्रक्शन है क्वेश्चन नंबर 101 से लेके 105 तक दिया हुआ है कि identify the correct single word for the given description. एक वर्ड दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन दिया हुआ, उसके लिए आपको कोई एक सिंगल वर्ड फाइंड आउट करके बताना है। देखिए इसको दूसरे फॉर्म में हम लोग वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। अगर आपको वन बी सब्स्टिट्यूशन का pdf चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। तो पहला क्वेश्चन है a number of parrots, a number of parrots, इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी फॉल्क। देखिए इसको या नंबर ऑफ पेरेंट्स को या तो हम फ्लॉक कहते हैं या तो फिर कंपनी बोलते हैं। क्लियर है, ये दोनों नंबर ऑफ पेरेंट्स को बोला जाता है। अगर हम बात करते हैं और ऑप्शंस की, तो अगर हम बात हर्ड की करते हैं तो हर्ड बोला जाता है जो साथ रहने वाले या साथ खाने वाले जो जानवर होते हैं उनके झुंड को हर्ड बोला जाता है। क्लियर है। आर्मी तो आप लोग पता ही होगा आर्मी किसको बोला जाता है।
अगर हम बात क्लटर की करते हैं तो क्लटर का मतलब होता है भाग दौड़ मचाना, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा a number of snakes. A number of snakes को क्या बोला जाता है? जब भी आपको ग्रुप ऑफ स्नैक्स या नंबर ऑफ स्नैक्स की बात करें तो ऑप्शन में या तो रह सकता है डेन, या रह सकता है बेड, या रह सकता है पिट। ये तीनों चीज बोला जाता है ये नंबर ऑफ स्नैक्स को। तो यहाँ जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी पिट। क्लियर है? चलिए तो यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं number of camels. A number of camels को हम लोग क्या बोलते हैं? ए नंबर ऑफ कैमल्स को हम लोग बोलते हैं हर्ड, ठीक है। हर्ड का हो जाएगा अनऑर्गेनाइज्ड ग्रुप ऑफ कैमल्स को भी हम लोग क्या बोलते हैं? हर्ड बोलते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? देखिए फॉल्क तो अभी हम लोग पढ़े ही कि नंबर ऑफ पैरेट्स को फॉल्क बोलते हैं, आर्मी पता ही है और कंपनी पता ही है आप लोगों को। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है 104, कह रहा है the home of a lion. Home of a lion को क्या बोला जाता है? शेर के घर को बोला जाता है डेन। तो यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम और ऑप्शंस की बात करते हैं तो अगर कैनल की बात, किनल की बात करते हैं तो किनल बोला जाता है कुत्ता घर को, कुत्ता के घर को बोला जाता है केनल। अगर हम लोग पेन, अगर हम लोग डेन की बात करते हैं तो डेन तो होम ऑफ ए लॉइन को बोला जाता है। और अगर हम लोग अस्टाई की बात करते हैं, एस टी बाई अस्टाई की बात करते हैं तो सुअर जहाँ रहता है, मतलब सुअर खाना जो होता है उसको अस्टाई बोलते हैं। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा enclosure of race course of four horses. तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी अस्तबल, ठीक है। अस्तबल आप लोग को पता ही है, घुड़साल को अस्तबल कहते हैं। अगर हम पैडकॉक की बात करते हैं तो पैडकॉक भी क्या होता है, घोड़े के अहाता को ही पैडकॉक कहा जाता है, ठीक है। डोरोमेट्री की बात करते हैं तो डोरोमेट्री क्या होता है, वो एक सिंगल बेड साइज होता है, जो कि जनरली आप लोग होटल में के बारे में सुनेंगे कि इस होटल में डोरोमेट्री फैसिलिटी है, मतलब सिंगल बेड, जैसे छात्रावास में हॉस्टल में एक सिंगल सिंगल बेड लगा हुआ होता है उसी को डोरोमेट्री बोलते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं अपियरी की, जो फोर्थ ऑप्शन है हमारा अपियरी, अपियरी की अगर बात करते हैं तो अपियरी क्या होता है, मधुमक्खियों के पालने के स्थान को हम लोग क्या बोलते हैं, अपियरी बोलते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 106, तो इसमें कह रहा है आइडेंटिफाई द करेक्ट स्पेलिंग, कि इसका करेक्ट स्पेलिंग कौन सा है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए परसिपिरेशन, ठीक है। परसिपिरेशन का मतलब होता है पसीना, क्या होता है, पसीना। तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के 107, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी प्रिविलेज। प्रिविलेज का मतलब क्या होता है, प्रिविलेज का करेक्ट स्पेलिंग होगा P R I V I L E G E. Privilege का मतलब होता है विशेष अधिकार देना, ठीक है।
विशेष अधिकार देना। क्लियर है? चलिए अगर हम फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 108। इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए रिकमेंडेड। ठीक है, रिकमेंडेड का मतलब होता है सिफारिश करना या सलाह देना। क्या होता है? सिफारिश करना या फिर सलाह देना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अनएनिमस। अनएनिमस का मतलब होता है एकमत या फिर सर्वसम्मत। कोई चीज पे हम लोग बोलते हैं कि इस पे हम लोग सबको ही एग्री हैं, मतलब सब सहमत हैं, तो उसको हम लोग बोलते हैं अनएनिमस। ठीक है, और इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C. Next question की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, इसको हम लोग पढ़ते हैं लेजर, लेसर पढ़ते हैं, और इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है फुर्सत या फिर अवकाश, आप जिसको बोल सकते हैं कि अभी हम फुर्सत में हैं या अवकाश में हैं, ये इसका सही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का जो 111 से लेकर 115 तक का जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है वो है identify the correct adjective for the given word. कि आप लोगों को क्या बताना है? करेक्ट एडजेक्टिव बताना है। इसका जो कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं उसका हमें क्या बताना है? करेक्ट एडजेक्टिव बताना है। देखिए एडजेक्टिव के नाम से आप लोगों को तो भली भांति परिचित होंगे। एडजेक्टिव होता क्या है? एडजेक्टिव का मतलब है कि कोई एक ऐसा वर्ड, मतलब the word that tells you more about a noun, मतलब संज्ञा की विशेषता बतलाने वाला जो शब्द होता है उसी को हम लोग एडजेक्टिव बोलते हैं। तो यहाँ ऑप्शंस में आपको कुछ संज्ञा दिए हुए हैं, मतलब नाउन दिए हुए हैं, और उसका जो विशेषता बतलाएगा, जो उसको बारे में बताएगा, उसी को हम लोग एडजेक्टिव करते हैं। तो बढ़ते हैं क्वेश्चंस की तरफ। तो पहला जो हमारा क्वेश्चन है 111 वो है सिस्टर। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फिलियल। ठीक है, फिलियल, फिलियल का मतलब होता है जो भी बेटी से संबंधित, बेटा या बेटी से संबंधित जो चीज होता है उसको फिलियल बोलते हैं। देखिए यहाँ पे कुछ हद तक फेमिनिन भी इसका आंसर हो सकता है, क्योंकि फेमिनिन का मतलब होता है स्त्रीलिंग। ठीक है, अगर हम बात सेकंड ऑप्शन की करते हैं, मतलब फ्रेटर्नल की बात करते हैं, तो फ्रेटर्नल का मतलब होता है भाई के समान। जैसे हम लोग किसी दोस्त को बोलते हैं ना कि ये मेरा भाई के समान है, तो इसका मतलब होगा फ्रेटर्नल। ठीक है, जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है हमारा सोरोरल। सोरोरल का मतलब होता है भगनी तुल। भगनी आप लोग नाम सुने ही होंगे, रिलेशन में भगना या भगनी बोला जाता है अपने सिस्टर के बेटा या बेटी को, तो भगनी तुल को जो बोला जाता है वही बोला जाता है सोरोरल। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा अगर नेक्स्ट क्वेश्चन मतलब की बात करते हैं तो इसमें दिया हुआ है जो हमारा नाउन है वो दिया हुआ है किडनी, ठीक है। अगर हम लोग बात किडनी की करते हैं, ऑप्शंस की बात करते हैं, तो सबसे पहला जो ऑप्शन है ऑरल है। ऑरल का मतलब होता है क्या? कर्ण संबंधी। कर्ण संबंधी जो चीज़ होता है उसको हम लोग ऑरल बोलते हैं। नेजल का मतलब क्या होता है? अगर हम लोग बात नेजल की करते हैं तो नेजल का मतलब होता है नासिका संबंधी, ठीक है। नासिका संबंधी जो चीज़ होता है उसको नेजल बोलते हैं, ठीक है। और डर्मल किसको बोलते हैं? डर्मल बोलते हैं जो स्किन से रिलेटेड होता है, मतलब त्वचा से संबंधी जो चीज़ होती है उसको डर्मल बोलते हैं। और फिर लास्ट ऑप्शन है रीनल। रीनल किसको बोलते हैं? जो गुर्दे से संबंधित या किडनी से संबंधित जो चीज़ होती है उसी को हम लोग रीनल बोलते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि रीनल। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, वो है हमारा क्वेश्चन नंबर 113। इसमें जो नाउन दिया हुआ है वो दिया हुआ है सर्वेंट। आपको बताना है कि इसका करेक्ट एडजेक्टिव क्या होगा। तो सबसे पहला है मैनियल, ठीक है। मैनियल का मतलब होता है, मीनियल का मतलब होता है तुच्छ या फिर नौकर, तो यही इसका जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। मेंटल का मतलब आप लोगों को पता ही है कि क्या होता है। और फिर अगर हम बात करते हैं पास्टोरल की, तो पास्टोरल का मतलब होता है पशुचारी, ठीक है। क्या होता है? पशुचारी। और उसके बाद अगर ब्यूकोलिक की बात करते हैं तो ब्यूकोलिक का मतलब होता है ग्रामीण, ठीक है। गांव से बिलोंग करने वाला को ब्यूकोलिक बोला जाता है, ग्रामीण बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 114, जिस जो कह रहा है, जिसमें दिया हुआ है अस्कल। अस्कल का मतलब आप लोगों को पता ही है कि अस्कल का मतलब होता है खोपड़ी, ठीक है। ऑप्शंस में दिया हुआ है, फर्स्ट वन ऑप्शन है हेमल। हीमल जो ऑप्शन है, हीमल को हम लोग क्या बोलते हैं? हीमल का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो ब्लड वेसल से रिलेटेड हो, ठीक है, ब्लड वेसल से रिलेटेड हो उसको हम लोग हीमल बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन जो हमारा ऑप्शन है वो है क्रैनियल। क्रैनियल का मतलब होता है क्या? कपाल, ठीक है। और स्कल का मतलब भी होता है खोपड़ी और कपाल। तो ये जो ऑप्शन नंबर सी है जो इसका सही आंसर होगा। एनल का मतलब क्या होता है? एनल का मतलब होता है गुदा, जो कि इसका करेक्ट आंसर नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं जो कि हमारा है 115। 115 में एयर नाम दिया हुआ है, एयर नाउन दिया हुआ है और आपको इसका एडजेक्टिव बताना है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, pneumatic. Pneumatic का मतलब क्या होता है? वायु से भरा हुआ, वायु से भरा हुआ चीज जो होता है उसी को न्यूमेटिक बोलते हैं। अगर हम बात एक्वेटिक का बोलते हैं तो एक्वेटिक का मतलब होता है जो वाटर से रिलेटेड होते हैं, जैसे जलचर होते हैं, मतलब जलीय आप बोल सकते हैं एक्वेटिक। अगर हम लोग बात करते हैं टेम्पोरल की, तो टेम्पोरल का मतलब क्या होता है? लौकिक, ठीक है, क्या होता है? लौकिक। अगर हम लोग बात किसकी करते हैं, न्यूमिस्मेटिक की बात करते हैं, न्यूमिस्मेटिक की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है मुद्रा विषयक, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, pneumatic.
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन का इंस्ट्रक्शन क्वेश्चन नंबर 116 से लेकर 1020 मतलब 120 तक दिया हुआ है कि for a given word identify the word which denotes opposite gender, मतलब अपोजिट जेंडर जो बताएगा वही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो पहला में दिया हुआ है 116 में बक। बक का मतलब क्या होता है? बक का मतलब होता है नर खरगोश। नर खरगोश को ही हम लोग बक बोलते हैं, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी डोई, ठीक है। डोई का मतलब होता है मादा खरगोश, ठीक है। तो ये अपोजिट जेंडर हो गया। कब की अगर हम बात करते हैं तो कब का मतलब होता है शेर का बच्चे को हम लोग कब बोलते हैं, ठीक है। अगर हम लोग हेन की बात करते हैं तो हेन तो पता ही है कि मुर्गी होती है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 117। 117 कह रहा है कि टॉम का आपको अपोजिट जेंडर बताना है। तो टॉम का मतलब क्या होता है? टॉम का मतलब जो बिल्ली फेमिनिन जेंडर है तो उसका जो मैस्कुलिन जेंडर होगा मतलब बिल्ला, बिल्ला को बोला जाता है टॉम, मतलब जो नर होता है उसको, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा option number first jenny. Jenny क्या होता है? जेनी होता है फीमेल वर्जन जो होता है उसको जीमेल जेनी बोला जाता है, ठीक है। काउ का मतलब तो गाय होता है, हैन मतलब मुर्गी होता ही है, और लोए का मतलब होता है छोटी हिरन को बोला जाता है। क्या बोला जाता है? छोटी हिरन को बोला जाता है। तो टॉम का जो अपोजिट जेंडर होगा वो हो जाएगा जेनी, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 118 में दिया हुआ है ड्रोन, ठीक है। ड्रोन का मतलब क्या होता है? ठीक है, ड्रोन का मतलब होता है नर मधुमक्खी। नर मधुमक्खी को बोला जाता है ड्रोन, क्लियर है। चलिए तो क्यून, क्यून की बात करते हैं तो क्यून का मतलब क्या होता है? वो रानी में समझ लीजिएगा, रानी मधुमक्खी वाला यहाँ पे क्यून होगा, तो रानी मधुमक्खी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। हिंड का मतलब क्या होता है? हिंड का मतलब होता है हिरनी, ठीक है। बीच को पता ही है कि जो डॉग होता है उसका जो फीमेल होती है उसको बीच बोला जाता है, और सो क्या होता है? सो सुअर की फीमेल को मतलब सुअरी को बोला जाता है सो, क्लियर है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि क्यून। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 119, 119 कह रहा है कि राम का फेमिनिन जेंडर आपको अपोजिट जेंडर बताना है। तो राम का मतलब होता है भेड़ा, ठीक है। क्या होता है? भेड़ा। काउ का मतलब पता ही है। फिर ठीक है, ईब का मतलब ही होता है मादा भेड़, मादा भेड़ जिसको आप लोग कह सकते हैं भेड़ी। तो ये जो ईब होगा यही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जेनी आपको मैं बताया ही था कि फीमेल ऑफ डंकी को बोला जाता है जेनी, क्लियर है। चलिए अब पेन का मतलब क्या होता है? वो कलम वाला पेन यहाँ नहीं है, हंसनी को भी पेन बोला जाता है, ठीक है। हंसनी का भी इंग्लिश होता है पेन।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 120। ये कह रहा है बिली, ठीक है। बिली का मतलब क्या होता है? बिली का मतलब होता है बकरा, ठीक है। बिली गॉट हम लोग बोलते हैं। देखिए जैसे दो चीज आप लोगों को मिलता होगा, बिली गॉट और एक होता है नैनी गॉट। तो बिली गोट का मतलब होता है बकरा और नैनी गोट का मतलब होती है बकरी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नैनी, ठीक है। ई डब्ल्यू ई आपको ई हम लोग बताए हैं, अभी बताए कि मादा भेड़ होता है। डुई का मतलब बताया ही कि मैं हिरनी होता है, और जेनी का मतलब मैं आप लोगों को बताया कि फीमेल ऑफ डंकी होता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा identify the correct bird for the young ones of a given animal और बर्ड। देखिए इस वीडियोज में मैं आपको कुछ यंग वंस बताने वाला हूं, क्योंकि ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि इसके बच्चे को क्या बोला जाता है, इसके बच्चे को क्या बोला जाता है। तो लास्ट में इस वीडियोज के लास्ट में मैं आपको स्क्रीनशॉट, आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, उसमें सारे चीज़ों का यंग वंस का नाम दिया हुआ है, आप उसे फॉलो कर लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में बहुत बार वो पूछा गया है क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 121 यानी डियर की बात करते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब डियर के बच्चे को क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है फॉन, ठीक है, F A W N. Fawn का मतलब क्या होता है? फॉन का मतलब ही होता है हिरनी का बच्चा को बोला जाता है फॉन। अगर हम बात फोइल की करते हैं तो घोड़े या गधे के बच्चा को बोला जाता है। कब हम लोग शेर के बच्चा को बोलते हैं, और काल्फ जो होता है वो किसको बोलते हैं? बछड़े को बोलते हैं, मतलब गाय के बच्चा को बोलते हैं। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑक्स। ऑक्स के बच्चे को ऐसे जनरली क्या बोला जाता है? बेबी ऑक्स को बोला जाता है स्टॉट। क्या बोला जाता है? स्टॉट बोला जाता है, लेकिन वो यहाँ ऑप्शन में है नहीं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा हैफेक्स, ठीक है। ये एक्स नहीं होगा, ये आर होगा यहाँ पे, और इसका मतलब क्या होता है? बछिया होता है, ठीक है। अगर हम लोग कब की बात करते हैं तो कब शेर के बच्चा को बोला जाता है, बनी खरगोश के बच्चा को बोला जाता है, पब मतलब पिल्ला यानी कुत्ते के बच्चे को बोला जाता है पब। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा स्कंक। स्कंक का मतलब क्या होता है? स्कंक एक अमेरिकी, अमेरिका में रहने वाला जानवर होता है, काला और सफ़ेद टाइप का एक अमेरिकी जानवर है, उसी को बोला जाता है स्कंक। और स्कंक के बच्चे को क्या बोला जाता है? किट, ठीक है। जनरली हम लोग इसको किटन बोलते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? जनरली हम लोग कैट और रैबिट के बच्चा को बोलते हैं। और ये जो स्कंक होता है मतलब जो अमेरिकी जानवर होता है, ये भी कैट और रैबिट की तरह होता है, तो इसलिए हम लोग इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए किट, ठीक है। क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा 124, इसमें दिया हुआ है मॉस्किटो। मॉस्किटो के बच्चे को बोला जाता है क्या? निम्फ, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर हम बात ऑप्शन नंबर ए की करते हैं मैगोट, तो मैगोट नवजात कीड़ा या कीड़े के बच्चे को बोला जाता है। पब का मतलब होता है कुत्ता का बच्चा, और नीट का मतलब होता है जो हमारे सर में आप लोग बोलते हैं कि जू हो गया है या लीक हो गया है, तो जो जू का बच्चा होता है या लीक का जो बच्चा होता है उसी को हम लोग नीट बोलते हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है टर्टल। टर्टल से आप लोग पता ही होगा, टर्टल कछुआ को बोला जाता है। और हैचलिंग यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वही इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि हैचलिंग बोला जाता है टर्टल के बच्चे को। अगर हम लोग लार्वा बोलेंगे तो लार्वा का मतलब होता है कीड़ा का बच्चा, और पब का मतलब होता है कुत्ता का बच्चा, और फोल का मतलब होता है घोड़े या गधे का बच्चा। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा identify the word to fill in the blanks to correct complete the given smile. ठीक है, फिल इन द ब्लैंक्स आपको क्लियर करना है। एज चीफ एज, ठीक है, एज चीफ एज, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी डर्ट। ठीक है, एज चीफ एज डर्ट का मतलब होता है बहुत सस्ता, या फिर जिसको आप लोग बोल सकते हैं कि एकदम मिट्टी के भाव में मिल रहा है। हम लोग कोई चीज़ जब बहुत ज़्यादा सस्ता होता है तो बोलते हैं कि एकदम से मिट्टी के भाव में मिल रहा है, मतलब बिना कोई भाव में मिल रहा है, तो यहाँ एज चीफ एज डर्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है एज स्लाई एज, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी फॉक्स। ठीक है, एज स्लाई एज फॉक्स का मतलब होगा कि कोई आदमी होता है वो बहुत ज़्यादा डिसऑनेस्ट है, मतलब बहुत ज़्यादा चालाक है और बहुत ईमानदार एकदम बिल्कुल नहीं है, बहुत ज़्यादा बेईमान है, तो उसको हम लोग बोलते हैं कि ये एज स्लाई एज फॉक्स है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A. Next question की अगर हम बात करते हैं तो वो है एज क्लियर एज, तो एज क्लियर एज बेल हो जाएगा। ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एज क्लियर एज बेल का मतलब होता है कि जिसको हम लोग बहुत आसानी से सुन सकते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है एज बोल्ड एज, तो एज बोल्ड एज हो जाएगा ब्रास। ठीक है, as brass, as bold as brass का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा बोल्ड होना। ठीक है, वेरी बोल्ड को हम लोग एज बोल्ड एज ब्रास बोलते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एज कूल एज, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मतलब क्यूकम्बर। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है कि वो क्या है, वेरी क्लैम है, मतलब specially when it is surprise. जैसे कि हम लोग बोलते हैं she walked in as cool as a cucumber as if nothing had happened, जैसे कुछ हुआ ही नहीं है, इतना शांत है या इतना ठंडे दिमाग का वो है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो वो है क्वेश्चन नंबर 131 से लेकर 135 तक का इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि identified the alternative which is not a synonyms for the given word. ठीक है, नॉट ए सिनोनिम्स पूछ रहा है, मतलब सिनोनिम्स नहीं होना चाहिए, मतलब एंटोनिम होना चाहिए, मतलब उसका उल्टा मीनिंग देना चाहिए। क्लियर है, सिनोनिम का मतलब होता है सेम जैसा मीनिंग देगा और एंटोनिम का मतलब होगा कि उल्टा जैसा मीनिंग देगा। तो अब यहाँ पे आपको वोकेबुलरी बहुत जरूरी हो गया है। ठीक है, क्योंकि जब तक आप चारों या पांचों वर्ड का मीनिंग नहीं जानिएगा कि इसका मतलब क्या होता है तो आप उसको सॉल्व नहीं कर पाइएगा, उसको बता नहीं पाइएगा कि कौन इसका एंटोनिम है कौन इसका सिनोनिम्स है। ठीक है, तो सबसे पहली बात है कि आप लोग अपना वोकेबलरी इन्हेंस कीजिए। और बात अगर करते हैं not a synonym, मतलब हमको एंटोनिम बताना है यहाँ, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो पहला है यूसर्प, ठीक है। यूसर्प का मतलब होता है हड़पना, जिसको हम लोग कहते हैं हड़पना, किसी से हड़प लिया या छीन लिया उसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। क्लेम का मतलब होता है दावा करना, सीज का मतलब होता है जब्त करना, रेस्ट का मतलब होता है छीन लेना, और परमिट का मतलब होता है इजाजत देना। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी क्लेम, दावा करना। क्लियर है। फिर है नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन को हम लोग बोलते हैं वनरेबल, ठीक है। वनरेबल का मतलब क्या होता है? पुज, ठीक है। क्या होता है? पुज। क्लियर है। अब और ऑप्शंस की अगर बात करते हैं तो पॉइजन का मतलब आप लोग जानते ही हैं कि जहर या घातक होता है। बाइज का मतलब समझदार या ज्ञानी होता है। सेज का मतलब ज्ञानी या साधु होता है। ओल्ड का मतलब जिसको हम लोग वृद्ध बोलते हैं या अनुभवी बोलते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा पॉइजन, यानी जहर या घातक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है टेसीटर्न। टेसीटर्न जो होता है उसका मतलब होता है अल्पभाषी, ठीक है। क्या होता है? अल्पभाषी। रिजर्व्ड का मतलब क्या होता है? जिसको हम लोग बोलते हैं क्या? आरक्षित है। म्यूट का मतलब क्या होता है? म्यूट का मतलब होता है मौन या गूंगा। एबल का मतलब होता है योग। और आइकोनिक, ये आइकोनिक एल नहीं है, लैकोनिक है, L A C O, L A C O N I C है, लैकोनिक। लैकोनिक का मतलब होता है अल्प, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एबल। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज की इस वीडियोज में थोड़ा सा विजिबिलिटी, क्वेश्चन के विजिबिलिटी प्रॉब्लम हो रही होगी आप लोगों को, लेकिन आगे के नेक्स्ट जो वीडियोज आप लोगों को मिलेंगे उसमें विजिबिलिटी थोड़ा सही हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 134 की अगर हम लोग बात करते हैं तो 134 कह रहा है सस्टेन। सस्टेन का मतलब क्या होता है? संभालना या शक्ति देना। अब तो इसका जो सही साइनोनिम्स एंटोनिम्स हो जाएगा वो हो जाएगा अपहोल्ड। अपहोल्ड का मतलब क्या होता है? कायम रखना या बनाए रखना, ठीक है। असिस्ट का मतलब होता है मदद करना या सहायता करना। इंड्योर का मतलब होता है सहन करना। एसेलरेट का मतलब होता है गति बढ़ाना या सहायता करना या तेजी करना उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 135। 135 की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसमें दिया हुआ है टीमेरिटी। टीमेरिटी का मतलब होता है उतावलापन, कि आपको किसी चीज़ का उतावलापन है, कि आपका एग्जाम कब होगा इसलिए आपको उतावलापन है, तो इसको हम लोग बोलते हैं टीमेरिटी, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि ऑडेसिटी का मतलब क्या होता है? साहस, ठीक है, या गुस्ताखी। केयर का मतलब क्या होता है? देखरेख आप लोग बोलते हैं। इम्प्रूडेंस का मतलब क्या होता है? अविवेक होता है, ठीक है। और बोल्डनेस का मतलब क्या होता है? साहस या गुस्ताखी, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा identify the word which is not an antonyms, मतलब not an antonyms बोल रहा है यहाँ पे। Not an antonyms मतलब एंटोनिम नहीं होगा तो क्या होगा, साइनोनिम होगा कि उसका सेम मीनिंग देगा। तो अगर हम लोग बात करते हैं सबसे पहले कि ट्रांस ट्रांजिएंट, ट्रांजिएंट की अगर हम लोग बात करते हैं तो ट्रांजिएंट का मतलब होता है क्षणिक, मतलब कुछ देर के लिए, ठीक है। तो इसका जो साइनोनिम होगा वो हो जाएगा ब्रीफ। ब्रीफ का मतलब भी होता है संक्षिप्त या थोड़े समय के लिए, क्योंकि और सब ऑप्शंस की अगर हम बात करते हैं तो लास्टिंग का मतलब क्या होता है, अस्थायी या मजबूत, क्रॉनिक का मतलब क्या होता है, दीर्घ या अस्थायी, और ड्यूरेबल का मतलब क्या होता है, ड्यूरेबल का मतलब भी क्या होता है, टिकाऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं 137, तो 137 का जो है वो है अनकॉन्थ, ठीक है, अनकाउथ। तो अनकाउथ का मतलब होता है असिस्ट, जिसको आप लोग बोल सकते हैं भद्दा है कि वो उसको एकदम से मैनर नहीं है, तो उसको हम लोग अनकाउथ के रूप में यूज करते हैं, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी ऑड, ठीक है, क्योंकि हैंडसम, हैंडसम का मतलब क्या होता है, हैंडसम का मतलब होता है रूपवान सुंदर, सिमेट्रिकल का मतलब भी होता है एक सा, और एलिगेंट का मतलब भी होता है क्या, सहज या सुंदर, जिसको आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम 138 की बात करते हैं तो 130 क्या है, 138 है ट्रिनचैंट। ट्रेनचैंट का मतलब होता है प्रभावशाली, क्या होता है, प्रभावशाली। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A sharp. Sharp का मतलब ये क्या होता है, तेज या कुशल या निपुण जिसको कह सकते हैं। बिग का मतलब तो कमजोर होता है, सिंपल का मतलब साधारण होता है, और फीबल का मतलब होता है दुर्बल या कमजोर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 139, 139 है सिनिस्टर। सिनिस्टर का मतलब होता है अशुभ, या फिर इसको बोल सकते हैं डरावना, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फॉरबोडिंग, ठीक है। क्या हो जाएगा, फॉरबोडिंग। फॉरबोडिंग का मतलब क्या होता है, अपशकुन जिसको हम लोग बोलते हैं, तो ये सिनिस्टर का साइनोनिम्स हो जाएगा। लक्की की अगर बात करते हैं तो लक्की का मतलब होता है भाग्यशाली, होपफुल का मतलब भी होता है आशापूर्ण, और ऑपर-, ऑपर्ट्यून का मतलब क्या होता है, सटीक या उपयुक्त जिसको हम लोग बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 140, इसका मतलब है सीज, ठीक है। सीज का मतलब क्या होता है, सीज का मतलब होता है जब्त करना, ठीक है। जैसे हम लोग बोलते हैं ना सीज कर दिया है, मतलब जब्त कर लिया है या कब्जा कर लिया है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए क्लच, क्योंकि क्लच का मतलब भी होता है कब्जा करना या पकड़ना। रीस्टोर का मतलब होता है पुनः स्थापित करना, रिटर्न का मतलब होता है लौट जाना, और रिमिट का मतलब होता है छोड़ देना या माफ कर देना। क्लियर है। चलिए अब बात करते हैं 141। 141 अगर बात करते हैं तो कह रहा है the K in the sky represents, ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी वॉइस्ड एल्वियोलर प्लोसिव। ठीक है, ये जनरली छह टाइप होते हैं इसका। ठीक है, प्लोसिव का मतलब होता है, देखिए, जिसको बोलने के लिए आपको एकदम से मुंह बंद करना पड़े और तुरंत से खोलना पड़े। जैसे कि हम लोग बोलते हैं प, और प बोलने के लिए आपको पूरा मुंह बंद करना पड़ता है और फिर से तुरंत खोलना पड़ता है। ठीक है, मतलब एक complete closure and a sudden release को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लोसिव बोलते हैं। ठीक है, तो ये छह होते हैं, जैसे कि प हो गया, प हो गया, ब हो गया, ट, ड, क, ग, ये सब प्लोसिव हैं। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 142। 142 कह रहा है the number of nasal phonemes in English are, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये थ्री होते हैं। कौन कौन सा होता है, एक एम साउंड वाला, एक एन साउंड वाला और एक एन जी साउंड वाला। ये तीनों साउंड वाला जो होगा वो क्या होगा, नेजल, मतलब नाक से आवाज निकलने वाला होता है। जैसे कि हम लोग बोलते हैं माउथ, ठीक है, क्या बोलते हैं, माउथ। फिर हम लोग बोलते हैं नोज, ठीक है, एज फॉर एग्जांपल इसका ब्रिंग। तो जिसके वर्ड में एम, एन या एन जी रहेगा, ये तीनों साउंड निकालने वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, नेजल फोनेम्स बोलते हैं। क्लियर है। ये इंग्लिश में कितने होते हैं, तीन होते हैं। ये क्वेश्चन मैं देखा हूँ दो तीन बार आपको पूछा गया आपके एग्जाम में, तो अच्छे से याद रखिएगा इसको। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा which is an example of initial cluster of three consonant. तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी सूट। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा in which case S is pronounce differentiately differently from the other three cases. ठीक है, तो किसमें तीनों को प्रोनाउंस करके देखिए, रेज, श्योर, इंश्योर, पेंशन, तो एकदम क्लियर हो रहा है कि रेज जो होगा उसमें इसको प्रोनाउंस डिफरेंट तरीके से किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है in this word the stress will on the second syllable. देखिए इसका मतलब क्या होता है, सिलेबल का मतलब, सिलेबल का मतलब होता है अक्षर शब्दांश जिसको हम लोग बोलते हैं। तो आपसे पूछ रहा है कि कोई एक ऐसा वर्ड बताइए जिसमें बोलने पर ज़्यादा भार जो होगा वो दूसरे वाले अक्षर पे पड़ रहा हो। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा रिसेप्शन। बोल के देखिए रिसेप्शन, मतलब आप ज़्यादा जोर किस पे दे रहे हैं, सेप्शन पे दे रहे हैं, तो इसलिए इसका जो सही आंसर रिसेप्शन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 147, in a technical note the symbol arrow stand for, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, result from. Technical note जब हम लिखते हैं, आप लोग डिप्लोमा किए होंगे तो ये देखे भी होंगे, टेक्निकल नोट जब भी लिखे होंगे तो इस एरो का मतलब होता है रिजल्ट फ्रॉम, मतलब ये रिजल्ट यहाँ से आया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं 148 की, तो 148 हमारा कह रहा है the description of a process in a technical report is best given as a, ठीक है, तो इसका होगा लिस्ट। ठीक है, लिस्ट में ही हम लोग सबसे अच्छे तरीके से अपने टेक्निकल रिपोर्ट को डिस्क्राइब कर सकते हैं, उसका डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is a key feature of a memo. तो इसका जो सही आंसर है वो है कॉम्प्रिहेंसिव। देखिए वो शॉर्ट होना चाहिए, लेकिन वो कॉम्प्रिहेंसिव क्यों होना चाहिए, क्योंकि मेमो देखने के बाद, मेमो बनाते टाइम आप लोग पढ़े होंगे कि जब मेमो हम लोग बनाते हैं तो हम लोग ये ध्यान में रखते हैं कि सामने वाले को उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, मतलब वो टोटली आपके इन्फॉर्मेशन पे बेस्ड है, तो उसको आपको क्या है एक कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज देना पड़ेगा मेमो के बारे में। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कॉम्प्रिहेंसिव। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब क्या होता है, व्यापक, या जिसको आप लोग बोल सकते हैं विस्तृत। क्लियर है। चलिए आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है 150। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, in a bibliography which are the following types of reference must given volume number. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, an article in a periodical. ठीक है, बिब्लियोग्राफी जो आप लोग होता है क्या है, ग्रंथ सूची जिसको हम लोग बोल सकते हैं। हर एक बुक के आगे आप लोग या कोई बुक है उसके आगे दिया हुआ रहता है बिब्लियोग्राफी, उसके किस फॉर्म में होता है, पीरियोडिकल फॉर्म में, मतलब ऐसे ऐसे फॉर्म में आपको दिया हुआ होता है कि उस बुक के अंदर कंटेंट्स क्या है। क्लियर है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आगे के वीडियोज आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि हाँ ये सीरीज कंटिन्यू करनी है। आपको उसके लिए करना कुछ नहीं होगा, सीधे चैनल को पहले सब्सक्राइब करना होगा और सब्सक्राइब करके के बाद आपको कमेंट करके बताना होगा कि आपको और वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए। क्लियर है। Thanks for watching.